हेलो गाइस, तो चलिए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yes Bank के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 17.70 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक में लगभग 5.65% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। अब देखिए दोस्तों, ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। रिसेंट हाई की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट 19.10 का हाई लगाने के बाद में स्टॉक में कंटिन्यूसली हमें गिरावट देखने को मिल चु-, मिल चुकी थी। गिरावट के बाद में यहाँ पे 15.70 का हाई लगा के सपोर्ट लेके फिर से ऊपर की ओर तेजी देखने को मिली। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है क्योंकि इसी लेवल पे आने के बाद में हमें मल्टीपल टाइम इसी लेवल पे सपोर्ट ले लेकर ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिला। वैसे ही एग्जैक्टली फिर से हमें यहीं से ऊपर की ओर तेजी देखने को मिल रही है। पॉसिबिलिटी ज़्यादा ही रहेगी कि अगेन हमें ऊपर की ओर फर्दर स्टॉक में अगेन तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल पता होना भी जरूरी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आने के बाद हमें मल्टीपल टाइम रिजेक्शन इसमें देखने को मिल रहे हैं। एंट्री पॉइंट तो हम सोच लेते हैं, लेकिन एग्जिट कहाँ करना होता है, ये वाला जो लेवल होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये हमें पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 18.50 से लेके 19 का यहाँ पे ऑलमोस्ट 0.50 का जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। मल्टीपल टाइम इसी लेवल से हमें इसमें रिजेक्शंस देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आप पहले ही एंट्री इसमें ले चुके हो, तो ये वाला जो जोन रहेगा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन रहेगा, यहाँ से हमें इसमें रिजेक्शंस के चांसेस रहने वाले हैं। अगर इनके इसको भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट करता है, यानी कि 19 रुपीस के ऊपर अगर कैंडल सस्टेन करके क्लोजिंग दे देती है, तो फर्दर और भी स्टॉक में हमें अपसाइड में तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। साथ ही साथ अगर हम कोई इंडिकेटर को देखते हैं तो एमएसीडी इंडिकेटर बढ़िया रहेगा। एमएसीडी इंडिकेटर को अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो हमें यहाँ पे एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है। जीरो लाइन के ऊपर भी जो है ग्रीन बार बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि मजबूती का सिग्नल दे रहे हैं। दोस्तों अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो free demat account opening link description box में दे दी है, वहां से आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है, ताकि आपको लेवल्स फाइंड आउट करने में आसानी हो। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री का बनाए। आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।